भाई अभी के टाइम पर काफी सारे स्मार्टफोन लॉन्च होने वाले हैं और मैं आपको बता दूं कि ये सिलसिला अभी नहीं रुकने वाला क्योंकि काफी सारे ऐसे पॉपुलर स्मार्टफोन हैं जो कि हमें इंडियन मार्केट में और अभी के टाइम पर चाइनीज मार्केट में देखने को मिलने वाले हैं, जिसमें से वीवो की टी सीरीज भी एक होने वाली है। आप सबको पता है वीवो की टी सीरीज कितनी ज्यादा पॉपुलर हुई थी और हाल ही में हमने कुछ ही महीनों पहले इंडिया के अंदर Vivo T three Pro smartphone देखने को मिला था और जल्दी हमें वीवो की टी फोर सीरीज भी देखने को मिलने वाली है चाइना के अंदर और उसके बाद कहीं हमें ये स्मार्टफोन इंडिया के अंदर देखने मिलेगा। अभी इसमें क्या कुछ हमें देखने को मिलेगा, कब तक ये इंडिया में आ सकता है, किस प्राइसिंग में आ सकता है, सारी चीजों के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एंड चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखो यार, सबसे पहले मैं इसकी एक वीडियो निकल कर आई थी जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, क्योंकि इसके स्पेक्स के साथ इसकी काफी सारी चीजें इंफॉर्मेशन निकल कर आई थी, जिसमें एक इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो भी थी, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हो टी फोर प्रो की यहाँ पर हमें ब्रांडिंग देखने को जाती है, वही व्हाइट बॉक्स है। बॉक्स को ओपन करते ही यहाँ पर कुछ यूजर मैनुअल देखने को मिल जाते हैं, हमारा स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है एंड एक सिलिकॉन बैक कवर भी यहाँ पर दिखाया गया है। और कैमरा कटआउट के हिसाब से आप अंदाजा लगा सकते हो कि डिजाइन है कैसा यहाँ पर रहने वाला है। एक टाइप सी की चार्जिंग केबल हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगी एंड यहाँ पर जो मेन है ना, जो चार्जर है वो same as it is 80 volt का ही हमें यहाँ पर देखने मिलेगा। तो ये थे दोस्तों इस स्मार्टफोन के कुछ अनबॉक्सिंग की वीडियो जो कि निकल कर आई थी। अभी बात करते हैं स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में और स्पेसिफिकेशन की बात करता हूं तो डिजाइन एंड डिस्प्ले से ही शुरुआत करेंगे। और डिजाइन आप देख सकते हो रियर साइड का कुछ इस प्रकार का डिजाइन दिखाया गया, बताया गया कि कुछ इस प्रकार का डिजाइन रहने वाला है टी फोर प्रो स्मार्टफोन का। एंड फ्रंट साइड में आएंगे तो मिड पंच होल डिस्प्ले रहेगी, अगेन कर्व्ड एजेस रहेंगे। ये माइक्रो कर्व डिस्प्ले है ना, जो कि आजकल काफी ट्रेंड में चल रही है, सेम एज it is वैसी ही डिस्प्ले रहने वाली है, माइक्रो कर्व डिस्प्ले हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। बेजल्स होंगे काफी हद कम यहाँ पर रहने वाले हैं एंड यहाँ पर जो रिफ्रेश रेट होगा 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा, 4500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस रहेगी, यानी जो आउटडोर विजिबिलिटी रहने वाली स्मार्टफोन में वो भी आपको यहाँ पर काफी अच्छी मिलने वाली है। सेकेंडरी अगर मैं कैमरे की बात करूं तो मेजर इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल जाएंगे कैमरा के अंदर, क्योंकि यहाँ पर आपकी बार ट्रिपल रियर कैमरा होगा जिसमें primary camera 50 megapixel, secondary again 50 megapixel and जो थर्ड लेंस होगा वो हमें 8 मेगापिक्सल का देखने मिलेगा। सेल्फी होगी वो 32 मेगापिक्सल की देखने मिलेगी। रियर साइड में 4K वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देखने मिल जाएगा एंड सेल्फी में भी 4K video recording का सपोर्ट देखने मिल जाएगा। आपको H D R, panorama, night mode जैसे बहुत सारे फीचर देखने मिल जाएंगे एंड सेल्फी पोर्ट्रेट वीडियो का भी आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने मिलेगा। ए आई से रिलेटेड भी काफी सारे फीचर यहाँ पर ऐड किए जाएंगे। मेरे कहने का मतलब है जैसे ए आई इरेजर आपको देखने मिल जाएगा, कलर इन्हांसमेंट का ऑप्शन देखने मिल जाएगा, तो ऐसे ए आई के फीचर भी आपको यहाँ पर काफी अच्छे देखने मिलेंगे, जिससे कहीं ना कहीं आप अपने कैमरा की क्वालिटी को थोड़ा इन्हांस कर सकते हो। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि भाई एज टू कंपेयर करें टी थ्री प्रो से तो यहाँ पर कैमरा में इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिलेंगे एंड कुछ नए फीचर भी ऐड होते हुए देखने मिलेंगे, जिससे कि यहाँ पर हमारा कैमरा है थोड़ा और अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करवाएगा।
फाइनली परफॉर्मेंस की बात करता हूं तो परफॉर्मेंस में मुझे सबसे अच्छा लगा ये स्मार्टफोन, क्योंकि यहाँ पर हमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 8300 अल्ट्रा चिपसेट देखने मिलेगा। हालांकि ये चिपसेट कोई नया नहीं है, हमने पहले भी पोको के X6 Pro में स्मार्टफोन में ये चिपसेट देखा था, लेकिन अगर मैं बात करता हूँ अंडर 25,000 तो उस हिसाब से ये चिपसेट काफी ज्यादा अच्छा है एंड काफी पावरफुल भी होगा, क्योंकि यहाँ पर 1 मिलियन प्लस का एंटूटू बेंचमार्क स्कोर हमें देखने जाता है, जो कि गेमर्स के लिए काफी अच्छा एंड काफी सफिशियंट हम कह सकते हैं। एंड यहाँ पर अगर मैं स्टोरेज टाइप की बात करता हूँ, UFS 3.1 की स्टोरेज टाइप दे, देखने मिलेगी and LPDDR5X type की रैम रोम टाइप देखने मिलेगी। तो ओवरऑल अगर मैं कॉम्बिनेशन की बात करता हूँ, परफॉर्मेंस के हिसाब से बात करें तो नो डाउट यार काफी तगड़ा कॉम्बिनेशन होगा। लास्ट में फाइनली अगर मैं बैटरी की बात करूँ, फाइव थाउजेंड एम एच की अप्रोक्स बैटरी देखने मिलेगी एंड 80 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने मिलेगा। तो ये थे कुछ फीचर जो कि लीक होकर आए थे स्मार्टफोन से रिलेटेड, जो कि हमने आपको बताए। तो अभी बात करते हैं स्मार्टफोन की लॉन्चिंग डेट एंड प्राइस की। देखो प्राइसिंग अगेन जैसे कि मैंने आपको बताया 25,000 के अराउंड जो स्मार्टफोन की प्राइसिंग रहेगी। लॉन्चिंग के लिए अभी आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि बताया जा रहा है कि दिसंबर एंड तक जो है स्मार्टफोन चाइना के अंदर लॉन्च हो सकता है और उसके बाद कहीं हमें इंडिया में देखने मिलेगा फेब एंड या मार्च के अंदर। तो ये थे दोस्तों इस स्मार्टफोन से रिलेटेड कुछ लीक्स जो कि निकले थे, आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।